हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये आज हमारा sunday qna है जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अगर आप भी इस sunday qna में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, आप चाहते हैं कि आपका क्वेश्चन भी यहाँ लिया जाए, तो नीचे कमेंट सेक्शन में जो है आप अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हो। जो भी लेटेस्ट sunday QnA वीडियो होता है उसके नीचे पोस्ट कर दीजिए। उसके बाद जो आने वाला वीडियो होता है उसके क्वेश्चन मैं इसी वीडियो के नीचे से जो है सिलेक्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन है दोस्तों सिद्ध पाठक का। सिद्ध पाठक जो है हमारे पुराने सब्सक्राइबर है और Youtube के भी जो है पुराने यूजर है। तो उनका सवाल ये है कि Youtube ऐसे क्यों कर रहा है, पूरे प्लेटफॉर्म की वाट क्यों लगा रहा है, tiktok क्यों बना रहा है प्लेटफॉर्म को Youtube शॉर्ट्स के जरिए से, और क्रिएटर्स पे ध्यान नहीं है, ऑडियंस पे ध्यान नहीं है कि वो लोग क्या चाहते हैं। शॉर्ट वीडियो सर्विस जो है इन्होंने शुरू कर दिया यहाँ पे, और बहुत सारे क्रिएटर्स ऐसे हैं जिनके चैनल पे स्ट्राइक है, बहुत सारे क्रिएटर्स को जो है बहुत सारे प्रॉब्लम है, उनके सॉल्व जो है प्रॉब्लम नहीं हो रहे हैं। तो देखिए पैंडमिक की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम जो है क्रिएटर्स को आए हैं, क्योंकि Youtube का जो सपोर्ट स्टाफ है वो भी अवेलेबल नहीं है, और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, इतने ज़्यादा क्रिएटर्स जो है रोज़ रोज़ नए नए आते हैं कि इनको सपोर्ट देना जो है Youtube के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। मुझे भी प्रॉब्लम बहुत बार फेस करनी पड़ी, कभी स्ट्राइक आ गई, कभी कुछ आ गया, तो उसमें जो है मुश्किल पेश आती ही आती है। रही बात शॉर्ट वीडियोस की, जो tiktok बनाने की आप बात कर रहे हो, अब जो है ज़माना ऐसा है कि लोगों को लंबे लंबे वीडियोज़ देखने से ज़्यादा पाँच दस सेकेंड के वीडियोज़ जो है जिसमें ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ता, वो देखने में ज़्यादा इंटरेस्ट आ गया है। tiktok ने ये चीज़ प्रूव कर दिया है कि ये वीडियोस की रीच, इनका एंगेजमेंट जो है काफ़ी ज़्यादा हो सकता है लॉन्ग वीडियो से। अब लॉन्ग वीडियो ज़्यादा अच्छे होते हैं जहाँ पे आपको कुछ सीखने मिलता है, लेकिन आजकल क्योंकि अगर बिजी लाइफ है और आप टाइम पास करना चाहते हो तो वो जो स्क्रोलिंग टाइप के वीडियोज़ है, जैसे शॉर्ट्स है, जैसे रील्स है, जैसे tiktok है, वो ज़्यादा पॉपुलर है। और बिजनेस में रहने के लिए Youtube को लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए वो चीज़ करना ज़रूरी है। अब शॉर्ट वीडियो सर्विस की बुराई ये है कि हाँ, कुछ क्रिंज कॉन्टेंट और इस टाइप का कॉन्टेंट भी आ जाता है उसके साथ, लेकिन अच्छा ये है कि Youtube का जो प्लेटफॉर्म है उस पर जो वो ऑडियंस जो Instagram पे है या वो ऑडियंस जो tiktok पे है उसको खींच के रखने के लिए ये शॉर्ट वीडियोस जो है ये भी एक अच्छी चीज़ है। तो Youtube पे आएंगे तो शॉर्ट वीडियोस के साथ लॉन्ग वीडियोस भी देखेंगे, तो जो दूसरे क्रिएटर्स हैं जो लोग शॉर्ट वीडियो बनाते हैं उनका भी फ़ायदा है, जो लॉन्ग वीडियोस बनाते हैं जैसे हम लोग, उनका भी फ़ायदा है। तो विन विन सिचुएशन है सबके लिए। लेकिन बाकी बातों से मैं सहमत हूँ आपके कि हाँ थोड़ा अजीब सा लगता है, लेकिन लॉन्ग रन में अगर देखा जाए तो ये बेनिफिशियल ही है और everything is fair in love and war वाला सिचुएशन है, जहाँ पे वक्त के साथ, हालात के साथ Youtube को भी बदलना पड़ा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अरमान सैयद का, iPhone के अंदर एक्सपोजर नोटिफिकेशन जो है वो क्या होता है, क्या ये काम करता है? एक्सपोजर नोटिफिकेशन वही है जो कोविड नाइन्टीन का एक्सपोजर नोटिफिकेशन होता है, जैसे आरोग्य सेतु ऐप है इंडिया के अंदर, वैसे ही यूएस वगैरह के अंदर बहुत सारे कंट्रीज में अलग अलग एप्लीकेशन है। तो अभी जो एप्लीकेशन है एप्पल के एक्सपोजर नोटिफिकेशन के साथ काम करते हैं और आपके iPhone के जरिए से आपको बताते हैं क्या आप कोविड नाइन्टीन के वायरस से एक्सपोज हुए हो, किसी के ऐसे इंसान के कॉन्टैक्ट में आए हो या नहीं आए हो। अब आरोग्य सेतु जो एप्लीकेशन है वो सिर्फ कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जो है इस तरीके से नहीं करता जो iPhone का एक्सपोजर नोटिफिकेशन काम करता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स जो है आपको देने पड़ते हैं जो कि इस एप्लीकेशन या इस फंक्शन के अंदर सूटेबल नहीं है। यहाँ पे इतने ज़्यादा डिटेल्स देने नहीं पड़ते आपको, तो वहाँ पे इसके अंदर आरोग्य सेतु काम नहीं करता। लेकिन बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ है जहाँ पे ये काम करता है। आरोग्य सेतु में तो आपको अपना जो है लोकेशन, आपका लाइव लोकेशन, सारी चीज़ें देनी पड़ती है। एक्सपोजर नोटिफिकेशन वैसा नहीं है, ये ब्लूटूथ कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की मदद से काम करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों टर्मिनेटर का, ये बोलते हैं कि एप्पल का नया चाइल्ड प्रोटेक्शन प्रोग्राम कुछ आने वाला है, इसके बारे में बताइए, जहाँ पे iPhone यूजर्स के फोटोज़ को स्कैन करेगा एप्पल और पता करेगा कोई चाइल्ड अब्यूज वगैरह तो नहीं है अपने एल्गोरिदम से। ये अच्छा इनिशिएटिव है एप्पल की तरफ से, लेकिन प्राइवेसी iPhone यूजर की उसके बारे में क्या, और एप्पल का बिगेस्ट यूएसपी जो है अपने iPhone के लिए वो प्राइवेसी है, और क्या ये यूएस में ही होगा या ग्लोबली। अभी तो फिलहाल यूएस की ही बात चल रही है, जहाँ पे एप्पल एक ऐसा एल्गोरिदम की मदद से, ऐसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से जो है iPhone यूजर्स के जो फोटोज़ है जो आईक्लाउड पे अपलोड होते हैं उनको स्कैन करेगा, लेकिन वहाँ पे फोटोज़ एक्चुअली नहीं देखे जाएंगे। वहाँ पे जो चाइल्ड अब्यूज़ का उनका कुछ एल्गोरिदम होगा जिसकी मदद से ये सारे फोटोज़ जो है वो स्कैन किए जाएंगे, और वहाँ पे अगर कोई ऐसा फोटो आता है तो वहाँ पे उस यूज़र से कॉन्टैक्ट करके उसकी रिपोर्ट भी जो है तैयार की जाएगी और अथॉरिटीज़ को भी इन्फॉर्म किया जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो रहा है चाइल्ड अब्यूज़ वहाँ पे, और फ़ोन्स की मदद से जो है कुछ बच्चों के साथ गलत सलत करके वो वीडियोज़ बना के अलग अलग जगह पे अपलोड किए जाते हैं या सेंड किए जाते हैं। तो इसको स्टॉप करने के लिए ये policy जो है वो लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं। अब iPhone यूज़र की प्राइवेसी के ऊपर जो है बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है इसके अंदर। फिलहाल तो यूएस के लिए ही है, लेकिन वर्ल्ड ओवर भी ये चीज़ इंप्लीमेंट हो सकती है अगर वहाँ की गवर्नमेंट चाहे तो। लेकिन यूएस में डेफिनेटली ये इंप्लीमेंट होगा, ऐसे ये लोग बता रहे हैं। कुछ लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं, कुछ लोग बुराई कर रहे हैं। अब यहाँ पे अगर आप अलग नज़र से देखेंगे कि iPhone यूज़र्स की प्राइवेसी का क्या, तो बिल्कुल इसके अंदर जो है प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ होती है। कितना भी एप्पल बोले कि हम उसको नहीं देखते पर्सनली, लेकिन फिर भी जो है प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ होने का इसके अंदर चांसेस है। तो यहाँ पे आगे वक्त क्या बताएगा इसके बारे में, ये वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन है अभी फिलहाल। अगला क्वेश्चन है दोस्तों शाहनूर का, ये बोलते हैं कि मैंने आईपैड एयर 4 जो है बीच में लिया था अमेजॉन सेल में, क्या मैं इस पे वायरलेस प्रिंटर का इस्तेमाल कर सकता हूँ प्रिंट करने के लिए? मैं सिर्फ जो है कैनन के एप्लीकेशन से ही कर पा रहा हूँ, ज़रूरत नहीं है कैनन के एप्लीकेशन में करने की। आप कोई भी फोटो अगर आपके पास है या कोई भी डॉक्यूमेंट है आपको प्रिंट करना है तो सिंपली शेयर वाला जो बटन है वो दबाइए, शेयर वाला स्क्रीन आपका ओपन हो जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये शेयर वाले स्क्रीन में आप नीचे चले जाएंगे तो नीचे जो है आपको प्रिंट वाला ऑप्शन भी देखने मिलता है। आप रीड कर पा रहे कि नहीं कर पा रहे पता नहीं, मे बी ब्राइटनेस ज़्यादा है, लेकिन वहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन है जहाँ पे आपके जितने भी एयर प्रिंटर्स है जो वाईफाई को सपोर्ट करते हैं सेम नेटवर्क पे होंगे आपका Phone और वो प्रिंटर, तो आपको प्रिंटिंग का ऑप्शन आ जाएगा और वहां से आप प्रिंट कमांड दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों ईशान अवस्थी का, ये बोलते हैं कि iPhone 11 डिसकंटिन्यू हो जाएगा after the launch of iPhone 13। देखिए अभी करंटली बताया नहीं जा सकता कि iPhone 11 डिसकंटिन्यू होगा कि नहीं होगा। iPhone 11 से पहले अगर कोई डिसकंटिन्यू हो सकता है, ज़्यादा चांसेस है, तो वो है iPhone टेन आर के, क्योंकि iPhone ten R almost similar specification क्या आता है, मतलब डिस्प्ले वगैरह के मामले में या बॉडी के मामले में, लेकिन वो एक जनरेशन पुराना Phone है, उसका एप्पल लोगो भी जो है सेंटर में नहीं है। पिछले साल भी हम लोगों ने बोला था, बहुत लोगों ने प्रेडिक्ट किया था कि iPhone ten R Apple discontinue करेगा क्योंकि उसके लाइनअप में सारे जो Phone होंगे उनका एप्पल लोगो इस तरीके से सेंटर में होगा। लेकिन यहाँ पे iPhone टेन आर को एप्पल ने बेचना शुरू रखा, उसको डिसकंटिन्यू नहीं किया, maybe because it was performing really well. तो अभी आगे जाके देखना है कि परफॉर्मेंस के हिसाब से एप्पल अपने लाइनअप को रखता है कि कितना सेल्स परफॉर्मेंस जो है वो लोग दिखा रहे हैं, या फिर अपने लाइनअप को एक तरीके का बनाने की कोशिश यहाँ पे एप्पल करता है। तो वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन है अगेन, iPhone 13 लॉन्च होने में हार्डली डेढ़ महीना बाकी है। इसके बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं जरूर इस पर वीडियो बना के आपको बताऊंगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों राजा का, ये बोलते हैं मेरा सवाल है कि iPhone 12 लेना है तो सेकंड हैंड लेना चाहिए या फिर न्यू लेना चाहिए, 13 का इंतजार करना चाहिए। देखिए सेकंड हैंड ले सकते हो, न्यू ले सकते हो, अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है। और सेकंड हैंड में अच्छी डील भी आपको मिलनी चाहिए। सेकंड हैंड आप लेंगे तो मे बी आपके पाँच दस हज़ार रुपये बच जाएंगे। अगर वो पाँच दस हज़ार रुपये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो सेकंड हैंड लीजिए। ऐसे बहुत लोगों में जानता हूँ जिनको फर्क नहीं पड़ता पाँच दस बीस हज़ार रुपये बचाने से, उन लोगों को नया चाहिए और फ्रेश पीस चाहिए तो वो लोग सीधे जाते हैं नया लेते हैं। अब नया लेने में आपका पैसा ज़्यादा जाता है लेकिन आप टेंशन फ्री भी हो जाते हो, और सेकंड हैंड लेने में आपका पैसा बच जाता है, लेकिन थोड़ा एक टेंशन वाला मामला रहता है कि सामने वाले ने कहीं पानी में डुबाया तो नहीं होगा, कहीं उसको गिराया तो नहीं होगा, कहीं उसमें कुछ गया तो नहीं होगा, कहीं वो डुप्लीकेट तो नहीं होगा, बहुत सारे फैक्टर्स है। तो नया लेना डेफिनेटली बेटर है, सेकंड हैंड ले सकते हो तो लीजिए अगर आपको परख है चीज़ की तो। और 13 के लिए वेट करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, अब 13 आने में डेढ़ दो महीना बाकी है, अगर आप रुक सकते हो तो रुकिए, उसके बाद भी 12 ले सकते हो। लेकिन अगर आपको अभी जो है लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कोई डिवाइस जिसके लिए आप रुक नहीं सकते, Phone आपके पास नहीं है ढंग का, तो लेना है तो फिर क्यों नहीं लेना, ज़रूरत है तो ज़रूरत को पूरा कीजिए आप। अगला क्वेश्चन है दोस्तों घनश्याम सूर्यवंशी का, ये बोलते हैं iPhone SE 2 है, जब भी चार्जिंग पे लगाता हूँ तो मल्टीपल बार वाइब्रेट होता है, फिर उसको निकाल के फिर से लगाता हूँ तब चार्जिंग स्टार्ट होती है, ऐसा क्यों? टेक माई क्वेश्चन. एक तो वारंटी में है तो अपना iPhone चार्जर और उसका केबल जो है सब ले जाके एप्पल सर्विस सेंटर में दिखाओ कि ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। अगर वारंटी में नहीं है तो सिंपली अपना जो चार्जिंग केबल है वो सबसे पहले बदल के आप देखो। चार्जिंग पोर्ट जहाँ पे आप लगा रहे हो अपने घर पे, जहाँ पे भी आपका जो है प्लग है वो भी जगह पे जो है बदल के आप देखिए, हो सकता है अर्थिंग का प्रॉब्लम है, चार्जिंग केबल बदल के देखिए और चार्जर भी बदल के या दूसरा कोई चार्जर इस्तेमाल करके देखिए, ज़रूर आपके चार्जिंग केबल या चार्जर में कोई जो है डिफेक्ट आया होगा जिस वजह से ऐसा हो रहा है। अगला क्वेश्चन है रवि देसाई का, बोलते हैं एप्पल ने iPhone के अंदर नोटिफिकेशन लाइट क्यों नहीं दिया, इसी की कमी है और कुछ नहीं, रिप्लाई प्लीज। देखिए नोटिफिकेशन लाइट देना नहीं देना ये एप्पल की अपनी मर्जी है। अब एंड्रॉयड फ़ोन्स के अंदर ये सारे फ़ोन्स के अंदर आ जाता है, एप्पल कोई फीचर लाता है तो वो लोग फटाफट इंप्लीमेंट कर देते हैं, वो लोग कोई फीचर लाते हैं तो एक दूसरे का जो है कॉपी कर देते हैं या इंप्लीमेंट फटाफट कर देते हैं। लेकिन एप्पल का मानना ऐसा है कि वो अपने हिसाब से ही चलेगा, जैसे हाथी जो है अपनी चाल चलते रहता है उसको बाकी लोगों से फ़र्क नहीं पड़ता, तो एप्पल का भी वही हिसाब है। अब आपको ज़रूरत है या नहीं है उससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनको इंप्लीमेंट करना है कि नहीं करना है उस पर उनको फ़र्क पड़ता है। और नोटिफिकेशन लाइट वो आज नहीं शायद फ्यूचर में भी कभी जो है इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि उनको जो दूसरे कर रहे हैं उसको सीधा ला के इंप्लीमेंट यहाँ पे नहीं करना होता है। और इनफैक्ट नोटिफिकेशन से आपको दूर रखने की भी कोशिश करता है। जो फोकस मोड्स आए हैं अभी iPhone के अंदर, iOS 15 के अंदर, उसकी मदद से नोटिफिकेशन से आपको दूर रखना चाहता है। नोटिफिकेशन हमेशा अच्छे नहीं होते, लेकिन नोटिफिकेशन लाइट देता बेनिफिशियल होता, लेकिन नहीं देने वाला है, ये बात पक्की है। अगला क्वेश्चन है नईम का, ये बोलते हैं मैं अपने मैक मिनी या iMac पे काम कर रहा हूँ और उस टाइम पे अगर पावर ऑफ हो गया या बिजली चली गई तो क्या मेरा ओएस जो है वो करप्ट हो जाएगा? ऐसा कुछ भी नहीं होता, ओएस कुछ करप्ट वरप्ट आपका होने वाला नहीं है। आपके iMac पे काम करो चाहे आपके मैक मिनी में काम करो, अगर पावर ऑफ हो गया अचानक तो कुछ भी आपका ख़राब नहीं होने वाला है। ये मशीन जो है इतने केपेबल है ये सारी चीज़ों को हैंडल करने के लिए। लेकिन कोशिश कीजिए कि यूपीएस जो है इंस्टॉल कर लें आप अपनी मशीन के लिए और अपने घर के लिए, ना सिर्फ आपका मैक बल्कि दूसरे अप्लायंसेस पे भी जो है इस तरीके का सडन power cut का बुरा असर पड़ता है। अगला क्वेश्चन है हर्ष शर्मा का, बोलते हैं एप्पल क्या Mini LED की टेक्नोलॉजी अपने अपकमिंग आईफोन्स में इंप्लीमेंट कर सकता है कि नहीं? कर सकता है, क्योंकि जो एलसीडी वाले मॉडल्स है उनमें जो है Mini LED टेक्नोलॉजी देने से उनका डिस्प्ले थोड़ा बेटर हो जाएगा। जैसे हमने आईपैड प्रो 12.9 इंचेस वाले में देखा, डिस्प्ले एलसीडी रहेगा यानी कि लो कॉस्ट रहेगा, लेकिन Mini LED देने की वजह से थोड़ा डीपर ब्लैक्स वगैरह आपको वहाँ पे देखने मिल सकते हैं। तो कॉस्ट कट करके चीपर मॉडल्स को जो है उसी तरीके से प्रोवाइड करना अगर एप्पल को है तो Mini LED भी एप्पल दे सकता है, लेकिन होना ये चीज़ भी थोड़ी मुश्किल ही लगती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों पंकज कुमार का, बोलते हैं हमने एप्पल का एक लाख का Phone इसलिए खरीदा है ताकि हमको बेस्ट सिक्योरिटी जो है प्राइवेसी प्रोवाइड करे, लेकिन एक इजरायली कंपनी जो है पेगासस, उसकी वजह से जो है आईफोन्स हैक हो गए हैं और इतना लाखों रुपए डाल के और जो एप्पल प्राइवेसी प्राइवेसी करता है तो किस तरीके से इतनी बड़ी कंपनी इजरायली छोटी सी कंपनी के सामने जो है हार गई, कि इनको समझ में नहीं आ रहा क्या एप्पल फ्यूचर में कोई अपडेट्स दे सकता है जिससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सके और हमारा Phone कोई हैक नहीं कर सके। बिल्कुल एप्पल दे सकता है, लेकिन अब जो ये इजरायली कंपनी है इसका जो ये स्पाईवेयर है या मैलवेयर है ये मिलिट्री ग्रेड है। ये नॉर्मल जो लोग इस्तेमाल करते हैं या छोटे मोटे हैकर्स इस्तेमाल करते हैं ऐसा ये स्पाईवेयर मैलवेयर नहीं है, और ये पर्टिकुलर पर्सन को टारगेट करके जो है उसके ऊपर हमला इसका किया जाता है। ऐसा नहीं कि इसको बस मार्केट में छोड़ दिया या इंटरनेट पर डाल दिया और सभी लोगों को ये इफेक्ट कर रहा है, ऐसा नहीं है। पर्टिकुलर अगर उनको चाहिए कि नबील का Phone जो है वो हैक करे, उसकी बात सुने, उसका Camera देखे, उसका Mic सुने, तो वहाँ पे वो मेरे ही Phone पे जो है पर्टिकुलरली मेरे हिसाब से डिजाइंड वो मैलवेयर को जो है आगे शूट कर देंगे मेरे Phone की तरफ, जिसकी वजह से मेरा Phone जो है इन्फेक्ट हो जाता है। तो इस तरीके का ये मिलिट्री ग्रेड का स्पाईवेयर है, मैलवेयर है, जो कि आपके iPhone को भी जो है इफेक्ट कर सकता है अगर आप वो टारगेट हो तो उस एजेंसी का। और एप्पल क्या सिक्योरिटी अपडेट से, सॉफ्टवेयर अपडेट से इसको जो है रिजॉल्व कर सकता है, प्राइवेसी एनहांस कर सकता है? हाँ कर सकता है, लेकिन फिर भी जो है इस टाइप की कोई एजेंसी, इस टाइप की कोई जो है कंपनी उसकी प्राइवेसी को भी तोड़ सकती है। तो कोई भी चीज़ जो इंटरनेट से जुड़ी है वो हैक प्रूफ नहीं हो सकती। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कुछ भी का, कुछ भी का सवाल ये है कि डेढ़ लाख के बजट में iMac लूँ या मैक मिनी लूँ? मैक मिनी भी ले सकते हो, iMac भी ले सकते हो, लेकिन दोनों के प्रोज एंड कॉन्स है। मैक मिनी का फायदा ये है कि डिस्प्ले जो है आप अलग से अपने मुताबिक ले सकते हो, अगर आपको फोर के डिस्प्ले की जरूरत नहीं है तो टेन एटी पी डिस्प्ले, थोड़ा पैसा बचा के आप वो भी ले सकते हो। फोर के लेंगे अच्छा वाला टाइप सी वाला तो चालीस हज़ार रुपये उसके लिए आपको स्पेंड करने पड़ेंगे। फिर माउस और कीबोर्ड लेंगे तो iMac जितना ही पैसा आप खर्च कर बैठेंगे। लेकिन मैक मिनी का फायदा ये है कि सपोज आपको घर पे काम नहीं करना है, आपको होटल में काम करना है, किसी के घर पे और दोस्त के घर पे काम करना है या ऑफिस कहीं और है आपका, वहाँ उसको लेके जाना है, तो उसको बैग में डालकर आप लेके जा सकते हो। iMac को ले जाना काफ़ी मुश्किल है। और iMac का फायदा ये है कि आपको स्पीकर्स उसमें मिल जाते हैं, उसके अंदर आपको कीबोर्ड माउस इंक्लूडेड है और साथ ही साथ आपको एक बहुत ही ब्यूटीफुल 4.5 के डिस्प्ले मिलता है। अब चॉइस आपकी है, आपको इसमें से कौन सी चीज जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट लगती है उसके मुताबिक आप डिसीजन ले सकते हो। अगला क्वेश्चन दोस्तों मुकुल का, मुकुल बोलते हैं कि जब मैं एसफाल्ट नाइन खेलता हूँ दस पंद्रह मिनट के लिए, बारह मिनट के लिए, तो उसके बाद जो है Phone गर्म हो जाता है, ब्राइटनेस लो हो जाती है। ऐसा क्यों है? ब्राइटनेस बढ़ा भी नहीं सकते आप मैनुअली, तो पबजी में भी ये चीज़ होती है। तो ये चीज़ इसलिए होती है क्योंकि आपका iPhone जो है ओवर हीट प्रोटेक्शन मोड में चला जाता है, आपके iPhone में वो चीज़ इनबिल्ट है इरिटेटिंग लगती है चीज़, मैं भी जानता हूँ पबजी आपके लिए तो ब्राइटनेस लो हो गया, बाहर बैठ के पबजी खेल रहे हो गर्मी में तो ब्राइटनेस लो होगी तो इरिटेट तो होगा, और ब्राइटनेस को आप मैनुअली बढ़ा भी नहीं सकते, ऑटो ब्राइटनेस ऑफ भी करेंगे तो वो चीज़ नहीं होगी। तो ये ऐसा होता है कि ओवर हीट प्रोटेक्शन की वजह से ये चीज़ होती है, ताकि आपकी बैटरी वगैरह और दूसरे कॉम्पोनेंट्स खराब नहीं हो, क्योंकि आपका iPhone जो है ज़्यादा हीट होता है। अभी तक iPhone के अंदर जो है गेमिंग के अंदर हीटिंग का इशू जो है वो रिजॉल्व कंप्लीटली नहीं हुआ है। मे बी iPhone 13 सीरीज के अंदर जो है वो कंप्लीटली रिजॉल्व है। गेमिंग बहुत अच्छा करता है लेकिन हीट भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो अगर आप एसी वगैरह के अंदर बैठ के गेम खेलते हो हाई एंड वाले और ज़ोरदार फुल ग्राफिक्स के साथ, तो आपको जो है मज़ा आएगा, लेकिन बाहर खेलेंगे तो इतना मज़ा नहीं आएगा क्योंकि ये ब्राइटनेस लो वगैरह हो जाती है उसके अंदर। तो ये एक प्रॉब्लम है उसके अंदर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों शेख वसीम का। शेख वसीम बोलते हैं कि pocket friendly MFi certified earphone जो है उसके बारे में बताइए। देखिए MFI सर्टिफाइड और पॉकेट फ्रेंडली ये साथ साथ नहीं जाता, थोड़ा महंगा हो जाता है MFI सर्टिफिकेशन, क्योंकि ये जो कंपनीज है इनको सर्टिफिकेशन एप्पल से लेना पड़ता है, एप्पल अपनी फीस चार्ज करता है जिसमें उनका पैसा जुड़ जाता है। MFI मतलब made for iPhone, made for iPad. अब यहाँ पे अगर आपको चाहिए तो एक पंद्रह सौ रुपये की है ईयरफोन्स, जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां से खरीद सकते हैं। लेकिन आजकल जो टी डब्ल्यू एस ईयरबड्स आते हैं ब्लूटूथ वाले, वो 1500, 1200, 1300, बहुत सारे मैंने रिव्यू भी किया है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। वो अगर आपको सही लगता है तो वो लीजिए, लेकिन कुछ लोगों को वायर्ड वाले ही चाहिए। आज मेरे दोस्त का भी मुझे Phone आया था कि मुझे वायर्ड वाले ही चाहिए, तो ये चीज़ आप ले सकते हैं। MFI सर्टिफाइड जो है अमेजॉन पे मिलेगा, आप उस लिंक से जाके परचेस करना है तो कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अरफात का। अरफात बोलते हैं कि आप हमेशा प्रायोरिटी iPhone को क्यों देते हो? मैं जानता हूँ iPhone अच्छे हैं, लेकिन आपको जो है दूसरे मोबाइल कंपनीज को भी प्रायोरिटी देनी चाहिए। दूसरे मोबाइल कंपनी को प्रायोरिटी देने के लिए बहुत सारे यूट्यूब चैनल है, बीच बीच में मैं एंड्रॉइड के फ़ोन्स का रिव्यू भी करते रहता हूँ। यहाँ भी अभी मेरे टेबल पे एंड्रॉइड का Phone रखा हुआ है, बहुत लोग जानते हैं कौन सा Phone है, कुछ लोग नहीं जानते या बहुत लोग में भी नहीं जानते होंगे, तो इसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी। तो लेटेस्ट एंड्रॉइड Phone कवर करने की कोशिश करता हूँ, but it is not possible for me every time to do that, क्योंकि iPhone का जो मार्केट है वो मैं अच्छे से कवर करना चाहता हूँ। ऑलरेडी इसके अंदर इतनी सारी चीज़ें कि मेरे पास टाइम नहीं है वीडियो बनाने के लिए, तो एंड्रॉइड के वीडियोस मैं कब बनाऊंगा। और एंड्रॉइड के वीडियोस ऐसा है कि एक Phone आया, एक से दो वीडियो बनी और उसके बाद वो Phone को जो है सब भुला देते हैं। लेकिन iPhone का मुझे अच्छा लगता है और एप्पल की पूरी कम्युनिटी का अच्छा लगता है कि वही प्रोडक्ट्स के ऊपर जो है बहुत सारे वीडियोस बनाओ, बार बार वीडियोस बनाओ, अलग अलग चीज़ें उसके अंदर आती रहती है, अपडेट्स आते रहते हैं, जिस पे वीडियो बना के जो है मुझे तो बहुत मजा आता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों साइको लाइफस्टाइल का। ये बोलते हैं कि oneplus 8 और iPhone Xr में से कौन सा लूँ? मैं यूट्यूब स्टार्ट करना चाहता हूँ पबजी और व्लॉग के लिए कौन सा लूँ? देखो पबजी मेरे भाई एंड्रॉइड पे ही चलेगा, iPhone पे चलेगा नहीं, क्योंकि BGMI iPhone के लिए आया नहीं। तो यहाँ पे आपकी जो है कहानी खत्म हो जाती है, सीधा जाके जो है वन प्लस ले लो, उसी पे जो है आप पबजी वगैरह खेल के अपने वीडियोस बना सकते हो। फिलहाल तो आईओएस के लिए नहीं है BGMI, तो यहाँ पे मैं आपको वो चीज़ बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा। रही बात व्लॉगिंग की, तो व्लॉगिंग के लिए iPhone से बेटर Camera जो है आपको एंड्रॉइड के अंदर नहीं मिलेंगे। वीडियो क्वालिटी जो है और वीडियो, ऑडियो और एक्सटर्नल जो माइक्स का सपोर्ट है स्टॉक Camera एप्लीकेशन के अंदर, वो iPhone में जो है वन ऑफ द बेस्ट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों मिस्टर कुणाल का, बोलते हैं सर आप एप्पल के डिवाइस को more as a status symbol use करते हो, आई थिंक वैसे आज की डेट में हर कोई परचेस कर सकता है, अब ये लग्जरी नहीं रह गया इतना। And sir I am not your hater, जैसा लगा बोल दिया। देखिए कोई हेटर की कोई बात नहीं है, जैसा लगा आपने बोला बहुत अच्छी बात है। और एप्पल के डिवाइस को मैं लग्जरी के तौर पर नहीं यूज़ करता, मुझे बहुत मज़ा आता है एप्पल के डिवाइसेस यूज़ करने के लिए, चाहे वो iPhone हो, चाहे वो मेरी एप्पल वॉच हो, चाहे मेरा मैक हो, चाहे आईपैड हो, चाहे एप्पल पेंसिल हो, मेरे एयरपॉड्स हो, सब चीज़ जो है मैं यूज़ करने के लिए बहुत ज़्यादा एंजॉय करता हूँ। फैमिली मेम्बर्स के साथ एयर ड्रॉप करना, उनको फेस टाइम करना, आई मैसेज करना, ये सारी चीज़ें जो है मैं बहुत ज़्यादा एंजॉय करता हूँ। यहाँ पे मेरे मैक के ऊपर अगर मुझे कोई डॉक्यूमेंट को साइन करना है तो वहाँ पे सिग्नेचर स्टोर्ड है, मैं अपना फिंगरप्रिंट स्कैनर पे अपनी फिंगर रखता हूँ, वहाँ पे सिग्नेचर आ जाती है। सेम चीज़ आईपैड पे भी है, सेम चीज़ iPhone पे भी है। कुछ अगर सिग्नेचर वहाँ पे नहीं है मौजूद, मैक पे मुझे अगर साइन करना है तो इसके ट्रैक पैड से भी कर सकता हूँ। एक बटन दबाने से मेरा iPhone जो है उस पर जो है सिग्नेचर वाला फंक्शन आता है तो वहाँ पे मैं साइन कर देता हूँ, वो साइन मेरे मैक पे आ जाती है। तो ये सारे फीचर्स क्या मुझे एंड्रॉइड में मिलेंगे? बहुत मुश्किल है मिलना, और मिलना भी है तो हर एक के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करो। इसलिए जो है मैं एप्पल के प्रोडक्ट्स यूज़ करता हूँ, लग्जरी की इसके अंदर कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है फैज़ का। फैज़ बोलते हैं कि 80% से नीचे अगर बैटरी गिर जाती है मेरे iPhone 11 प्रो की तो क्या मैं Phone चेंज करूँ या बैटरी चेंज करूँ? देखो मेरे भाई, आपको डिसाइड करना है। अगर पाँच हज़ार रुपये की बैटरी आ रही है, छः हज़ार की आ रही है, साढ़े चार हज़ार की आ रही है, वो पैसे में अगर आप बैटरी चेंज करो और उतनी बैटरी लाइफ आपको मिल जाए जो कि आपका Phone पहले देता था और आपके Phone में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वहाँ पे साढ़े चार पाँच हज़ार डाल के एप्पल स्टोर से बैटरी रिप्लेस कराने में सेंस बनता है, ताकि आप अपने Phone को और दो साल इस्तेमाल कर सके। क्योंकि आप अपना पुराना Phone बेचेंगे उसमें आपको नुकसान होगा, नया Phone लेंगे उसमें आपको नुकसान होगा, प्राइस डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा होगा। साढ़े चार हज़ार में ये iPhone दे के आपको इससे बेटर वाला iPhone तो मिलने वाला नहीं है, बीस से पच्चीस हज़ार रुपये आपको ऊपर देने ही पड़ेंगे। उससे बेहतर है कि बैटरी आप चेंज करो। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है नहीं भाई मैं अगर बीस पच्चीस हज़ार रुपये पर देता हूँ तो यहाँ पे पाँच हज़ार जानी है तो पंद्रह ही ऊपर जा रहे हैं मेरे, उसमें मुझे वारंटी भी मिल रही है, बेटर iPhone भी मिल रहा है, तो वो रूट भी आप ले सकते हैं। एक साल यूज़ करें, एक साल के एंड में iPhone बेच दीजिए, उतना पैसा नहीं टूटेगा जितना दो तीन साल बाद, और अपग्रेड करते रहिए। तो हमेशा आप लेटेस्ट iPhone पर रहेंगे। दो तरीके हैं इस्तेमाल करने के, या तो हमेशा अपग्रेड करो या तो फिर उसी को जो है पाँच छः साल तक खींचो। अगला क्वेश्चन है राज यादव का, बोलते हैं आपका क्या कहना है Micromax के कमबैक के बारे में। बार बार मेरे मुंह से जो है माइक्रोसॉफ्ट आ रहा है Micromax के लिए, तो Micromax के कमबैक के बारे में क्या बोलूँ। पहले तो कंपनी जो है बहुत ही ख़राब फोन्स बनाती थी, अब जो है कमबैक किया है, अच्छे अच्छे फ़ोन जो है निकाल रही है कम बजट के अंदर, तो ये अच्छी बात है, अप्रिशिएट करने वाली बात है। कोई भी जो कंपनी है, चाहे एंड्रॉयड Phone के सेक्टर में हो चाहे एप्पल हो, अगर अच्छी चीज़ निकालती है तो उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। और सात आठ हज़ार में उनके जो है फ़ोन्स डिसेंट आ रहे हैं, तो अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं, अगर वो बजट के आप फ़ोन्स देखते हैं तो। मैं तो उस बजट के सेगमेंट में रिव्यूज़ वगैरह नहीं करता और उस बजट के फ़ोन्स को कवर नहीं करता, तो मैं अपना मुँह जो है इस मामले में बंद रखना ही ज़्यादा सही समझूंगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों गोपाल का। गोपाल बोलते हैं कि MacBook m1 वाले जो मॉडल्स है उनके स्क्रीन क्रैक का प्रॉब्लम आ रहा है विदाउट एनी रीजन, तो इसके बारे में आपका क्या बोलना है। मैंने सात साल से मैकबुक यूज़ किया, ऐसा कभी भी मुझे प्रॉब्लम नहीं आया। देखिए मैं भी अपने M1 वाले मैकबुक प्रो को जो है पिछले तकरीबन आठ महीने से यूज़ कर रहा हूँ। नवंबर में लिया था, अभी चल रहा है अगस्त, तो तकरीबन आठ महीने हो चुके हैं इसको यूज़ करो, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं आई। एक बार मुझे सर्विस सेंटर विजिट नहीं करना पड़ा, कोई भी स्क्रीन क्रैक या कोई भी डेंट या कोई भी जो है डैमेज मुझे इसके अंदर फेस करना नहीं पड़ा। मैं इसको लेके ट्रैवल भी करता हूँ, कार में जाता हूँ, दूसरे मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट में जाता हूँ और इसको जो है शोल्डर पे भी कैरी करता हूँ, घर में भी रखता हूँ, ऑफिस में भी रखता हूँ, थोड़ी बहुत धूल भी लगती है, लेकिन ऐसा कोई भी प्रॉब्लम मुझे नहीं आया। अब यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है, जैसे एप्पल के बटरफ्लाई कीबोर्ड्स के साथ हुआ था जहाँ पे उनके अंदर प्रॉब्लम आया था और एप्पल ने उनको चार साल की वारंटी दी थी और रिप्लेस करके दिया था। तो इस केस में ऐसा हो सकता है कि मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट ऐसा कोई होगा उन पर्टिकुलर मैक्स के लिए या फिर जनरली एम वन वाले मैक्स के लिए जिसमें प्रॉब्लम आ सकता है और उसको एप्पल फिर थोड़े साल के बाद या मे भी थोड़े महीनों के बाद एड्रेस करे और एक्सेप्ट करे कि हाँ ये प्रॉब्लम होगा। और दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि जिनके साथ हुआ है वो लोग जो है झूठ बोल रहे हैं या फिर वो लोगों को सही चीज़ नहीं पता है कि उनके साथ क्या हुआ है, क्योंकि ये चीज़ थोड़ी डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट है, लेकिन हो सकता है किसी के साथ भी अगर हो रहा है जेन्युइनली उन लोगों के साथ, तो ये एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है जो कि एप्पल आज नहीं तो कल ज़रूर इसके बारे में एक प्रोग्राम निकालेगा जिसमें आपको बोलेगा कि अगर ये पर्टिकुलर सीरियल नंबर का मैक आपके पास है तो उसको आके आप रिप्लेस करवा सकते हैं डिस्प्ले वगैरह, जैसे कीबोर्ड के मामले में किया था। अगला क्वेश्चन है युग पटेल का, बोलते हैं मेरा iPhone करेक्ट स्लीप डेटा जो है वो शो नहीं करता, मैं क्या कर सकता हूँ इसके बारे में? आप ये कर सकते हैं कि मैनुअली आप अपना स्लीप डेटा जो है वहाँ पे फिल कर सकते हैं अपने हेल्थ एप्लीकेशन के अंदर। अब iPhone तो अपने बॉडी के साथ चिपका हुआ नहीं रहता, जब साइड में रख के आप उसको सो जाते हैं और स्लीपिंग जो आवर्स होते हैं जनरली उसमें वो कैलकुलेट कर लेता है आपके टच करने के हिसाब से या आपके यूज़ करने के हिसाब से कि आप सोए हो या फिर आप जागे हो। एप्पल वॉच अगर आपके पास है तो, तो थोड़ा ज़्यादा डिटेल में आपको जो है स्लीप ट्रैकिंग का डेटा आपके iPhone का देखने मिलेगा। अगर एप्पल वॉच नहीं है तो एक छोटा मोटा कोई भी ट्रैकर आप ले सकते हैं, सस्ती कोई स्मार्ट वॉच ले सकते हैं जिसका एप्पल हेल्थ के साथ इंटीग्रेशन है। मैंने बहुत सारे रिव्यू किया हूँ, वो आप चेक कर सकते हैं, तो उसके जरिए से भी आप स्लीप ट्रैकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों डेंजर डिमन का, ये बोलते हैं कि वन प्लस वॉच पंद्रह हज़ार में लेना चाहिए क्या, और मुझे एक iPhone लेना है और मैं सोच रहा हूँ iPhone SE 2 लेने का या SE 3 के लिए वेट करो। देखो वेट करते रहोगे तो हमेशा वेट ही करते रहोगे। अब SE 3 कब आएगा ये तो पता नहीं, SE 2 अभी आप ले सकते हो, अच्छे प्राइस में अवेलेबल है। SE 3 आएगा भी तो फिर वो फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस में आएगा, फिर धीरे धीरे उसका प्राइस कम होगा जैसे SE 2 का हुआ था। तो वो चीज़ का ध्यान रखना, आने के बाद भी फिर छः महीना आप ले नहीं पाओगे क्योंकि प्राइस उसका ज़्यादा रहेगा। तो या तो SE 2 ले लो या तो टेन ले लो, जो अभी अवेलेबल है उसके लिए आप जा सकते हो। और एप्पल अगर ले रहे हो, iPhone अगर ले रहे हो, उसके बाद आप जो है कोई स्मार्ट वॉच लेने का प्लान कीजिए। अगर iPhone आपको अच्छा लगा और आपको लगा कि iPhone के साथ मुझे कंटिन्यू करना है, उस टाइम पे आप एप्पल वॉच लेने का सोच सकते हो। अदरवाइज ये वन प्लस की वॉच जो है ये लेंगे तो iPhone पे भी चल जाएगी और एंड्रॉइड पे भी चल जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा sunday QnA. उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का इस sunday QnA का वीडियो जो है पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.